Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके भी Samsung के फ़ोन में app lock का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो किस तरीके से app lock का ऑप्शन आप अपने सेटिंग App में Samsung के फ़ोन में कैसे ला सकते हो हमेशा के लिए। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम अपने सेटिंग्स App को ओपन कर लेंगे और सेटिंग्स App को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। तो नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसी पर हम आप क्लिक कर देंगे। सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अगर app lock देखने को मिल जाता है तब तो ठीक है फ्रेंड्स, अगर App सिक्योरिटी का ऑप्शन भी देखने को मिलता है तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर app lock का ऑप्शन मिल जाता है तब तो ठीक है, अगर नहीं मिलता है फ्रेंड्स तो यहाँ से आपको बैक हो जाना है। इस तरीके से बैक हो जाना है और दोबारा से अपने सेटिंग्स App को ओपन कर लेना है। दोबारा से सेटिंग्स App को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सर्च ऑप्शन देखने को मिल जाता है। हर एक Samsung के फ़ोन में सर्च ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाता है सेटिंग App में, इस पर आपको क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको लिख कर सर्च कर लेना है app lock. जैसे ही App lock app lock आप लिख कर यहाँ पर सर्च करते हैं फ्रेंड्स तो यहाँ पर अगर आपके सेटिंग App में app lock का ऑप्शन होगा तो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर क्लॉक आ जा रहा है, फोटो लॉक आ जा रहा है, बट यहाँ पर यहाँ पर लॉक करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है app lock करने का। तो यहाँ से आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से आपको बैक हो जाना है और बैक होने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर App को ओपन कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स हम अपने प्ले स्टोर App को ओपन कर लेते हैं और प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक छोटा सा App डाउनलोड कर लेना है। जैसा कि यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है app lock प्रो। इस तरीके से आप लिख कर सर्च करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा app lock प्रो का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी रेटिंग यहाँ पर 4.5 की रेटिंग देखने को मिल जा रही है और यहाँ पर डाउनलोडर की संख्या देखने को मिल जाता है 100 मिलियन से भी ज़्यादा लोग इसे डाउनलोड कर चुके हैं। ये बहुत ट्रस्टेड App है फ्रेंड्स। इंस्टॉल के ऑप्शन पर आपको क्लिक करके इस app lock प्रो App को यहाँ पर अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पर हम डाउनलोड कर लेते हैं और डाउनलोड होने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि इसमें आप किस तरीके से app lock लगा सकते हो अपने Samsung के किसी भी App पर। तो फाइनली गाइज मेरा यहाँ पर app lock यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। अब आपको ओपन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही ओपन के ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे फ्रेंड्स तो यहाँ पर आपका App कुछ इस तरीके से ओपन होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको तो पासवर्ड बना लेना है, जैसा कि इस तरीके से पासवर्ड हम बना लेते हैं app lock के लिए, तो इस तरीके से आप भी बना लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको क्रिएट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
देन उसके बाद जो पासवर्ड आपने बनाया है उसी पासवर्ड को दोबारा से यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद सेव के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही सेव के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पर परमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस परमिट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और परमिट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस तरीके से इसे ऑन कर देना है। जैसा कि यहाँ पर इसे ढूंढ कर इस तरीके से सभी नोटिफिकेशन को अलाउ कर देना इस तरीके से। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आ जाता है दूसरे नंबर पर परमिट ऑप्शन, इस पर भी आपको क्लिक करके यहाँ पर भी इसे परमिशन को अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद परमिट का ऑप्शन आता है तो फ्रेंड्स फिर से आपको परमिट के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर परमिशन को अलाउ कर देना है। देन उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा अनलॉकेड और यहाँ पर देखने को एक ऑप्शन मिल जाएगा लॉकेड का। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो इतने ऐप को मैंने यहाँ पर लॉकेड के ऑप्शन पर क्लिक किया है तो यहाँ पर देखने को मिला है। अब जिस भी ऐप को आप लॉक करना चाहते हैं उसे आपको इस तरीके से स्क्रॉल करके, जैसे कैमरे को मैं लॉक लगाना चाहता हूँ तो इस तरीके से आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो app lock लग जाएगा मेरे कैमरे पर। इसी तरीके से फ्रेंड्स मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर गूगल पे भी app lock लगाना, तो मैं गूगल के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर app lock लग जाएगा। इसी तरीके से मैसेज के ऑप्शन पर मैं app lock लगाना चाहता हूँ तो मैसेज के ऑप्शन पर मैं क्लिक करूँगा तो app lock लग जाएगा। इसी तरीके से फ्रेंड्स फ़ोन के ऐप पर लॉक लगाना चाहता हूँ तो इस पर भी मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर app lock लग जाएगा। अब यहाँ पर लॉकेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका ऐप देखने को मिल जाएगा कि किन किन ऐप पर आपका लॉक लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप app lock लगा सकते हो। अब आपको क्या करना है, यहाँ से आप डायरेक्टली बैक हो जाना है। अब बैक होने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर मैं अपने डायलर पर यानी कि फ़ोन पर लॉक लगाया है तो मैं यहाँ पर ओपन कर रहा हूँ। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि लॉक मांग रहा है यानी कि पासवर्ड मांग रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने पासवर्ड कुछ इस तरीके से बनाया, तो इस तरीके से मैं डाल लेता हूँ। पासवर्ड डालने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा लॉक ओपन हो चुका है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप Samsung के किसी भी फ़ोन में app lock लगाना चाहो तो इसी तरीके से लगा सकते हो अगर सेटिंग्स नहीं मिलती है तो। तो फ्रेंड्स ये रही छोटी सी जानकारी। अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।